तो hey guys, welcome back to new another video. तो आज की इस वीडियो में बताऊंगा आपको ट्राइसेप्स की एक्सरसाइज के नाम। अभी अभी जिम ज्वाइन किया है, जिम में अभी नए हो तो भाई एक्सरसाइज के नाम आपको नहीं पता होंगे स्टार्टिंग में, तो ये वाली वीडियो से आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। तो बिगनर्स के लिए तो काफ़ी हेल्पफुल वीडियो है। तो ट्राइसेप्स की एक्सरसाइज के नाम इस वीडियो में है, बैक की एक्सरसाइज के नाम इससे पहले वाली वीडियो में, वो भी मैं डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में, लिंक डाल दूंगा उस वीडियो का, तो वो भी देख लेना। और बाकी काफ़ी सारी वीडियो मैं एक्सरसाइज के नाम को लेकर बना चुका हूँ, तो आप वो भी जाके देख सकते हो। उन सब के मैं लिंक डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में, ठीक है। तो बिगनर्स के लिए काफ़ी बढ़िया रहेगी वीडियो, तो ध्यान से देख लेना और सारे एक्सरसाइज के नाम याद कर लेना भाई, नेक्स्ट टाइम आपको दिक्कत नहीं होगी जिम में। तो बस चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो पहली एक्सरसाइज का नाम है dumbbell overhead extension, dumbbell overhead triceps extension भी बोलते हैं भाई, कुछ ही बोल सकते हो दोनों में से। तो हमारी दूसरी एक्सरसाइज का नाम है dumbbell kick back, triceps kick back भी बोलते हैं, तो आप डंबल किक बैक बोल देना यार। तो हमारी तीसरी एक्सरसाइज का नाम है स्कल क्रशर। बिगनर्स को काफ़ी प्रॉब्लम आती है ये वाली एक्सरसाइज लगाने में, तो ध्यान से देख लीजिए, नाम भी देख लो उसका ध्यान से भाई, याद कर लेना। तो अब ये वाली जो एक्सरसाइज है इसको बोलते हैं bench dips, triceps bench dips भी बोल सकते हो आप। ध्यान से देख लो भाई इसको भी कैसे लगानी है, क्या नाम है। तो अब ये वाली जो एक्सरसाइज है इसको बोलते हैं close grip bench press, triceps के लिए बहुत इफेक्टिव एक्सरसाइज है। तो अब ये वाली जो एक्सरसाइज है इसको बोलते हैं सिंगल आर्म ओवरहेड एक्सटेंशन। तो अब ये वाली जो एक्सरसाइज है इसको बोलते हैं रो पुश डाउन। तो ये वाली जो एक्सरसाइज है इसको बोलते हैं ट्राइसेप पुश डाउन, जिसमें हम यूज़ कर रहे हैं स्ट्रेट बार का, और वी बार से भी हम ट्राइसेप पुश डाउन लगा सकते हैं, रोप से भी लगा सकते हैं। तो काफ़ी सारे अटैचमेंट से हम tricep push down exercise कर सकते हैं। तो इस एक्सरसाइज का नाम है केबल ओवरहेड ट्राइसेप एक्सटेंशन। ध्यान से देख लो भाई, बहुत ज़्यादा मिस्टेक होती है इसमें और बिगनर्स काफ़ी कंफ्यूज रहते हैं कि इसका नाम क्या है, तो ध्यान से देख लो, नाम भी इसका याद रखना, ठीक है। तो अब ये वाली जो एक्सरसाइज है इसको बोलते हैं single arm tricep push down. तो अब हम ट्राइसेप पुश डाउन लगाने के लिए यूज़ करेंगे वी बार का, V bar tricep push down. तो अब बारी है डायमंड पुशअप्स लगाने की। बहुत ज़्यादा कंफ्यूज रहते हैं लोग कि डायमंड पुशअप्स लगाऊंगा तभी ट्राइसेप्स हमारे लगेंगे, ऐसा कुछ नहीं होता भाई। जो भी पुश मूवमेंट होते हैं उसमें ट्राइसेप्स हमारा ज़्यादा यूज़ होता है। तो हाथों को बिल्कुल क्लोज रखने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप थोड़ा वाइड करके और एल्बो को बिल्कुल अपनी बैक के साथ अटैच करके आप ट्राइसेप्स लगा सकते हो। उसमें आपका ट्राइसेप्स पर ज़्यादा लोड आएगा अगर आपके हाथ जितने पास में होंगे, जैसा कि मैं यहाँ पे दिखा रहा हूँ, इससे आपके ट्राइसेप्स पे अच्छा लोड आएगा। तो आप ऐसे लगा सकते हो ट्राइसेप्स के लिए। तो अब ये वाली जो एक्सरसाइज है इसको बोलते हैं बार डिप्स। ट्राइसेप्स में भी लगती है, चेस्ट में भी लगती है।
I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो इस वीडियो को लाइक कर देना और इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलता हूँ आपको नेक्स्ट किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना भाई।